Hello students, welcome to CWH Science. जैसा कि मैंने पीछे वीडियो में बताया था कि चैप्टर नंबर वन का एमसीक्यू क्वेश्चन बताया था, ठीक है ना, लेकिन हम लोग कुछ बेसिक्स छूट गया था जिसको आज रिपीट कर दे रहे हैं। ठीक, ये chapter number one the living world का कुछ पॉइंट है जो हमेशा याद रखने वाली चीज़ है और याद रखना बहुत ज़रूरी है। इससे क्या होगा, कुछ बेसिक्स नॉलेज हर चैप्टर से आपको दिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर पॉइंट्स टू बी रिमेंबर है ना, ऐसा पॉइंट जो हमेशा याद करने लायक है, तो जिसको दिक्कत होगा वो देख सकते हैं, बोर्ड में लिखा हुआ है, और किसी को और भी दिक्कत हो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। कुछ यहाँ पर पॉइंट नंबर वन क्या लिखा, living organism so characterizes characteristic like growth, reproduction, metabolism, cellular organisation. Living organism सजीव चीज, सजीव का लक्षण क्या होता है, तो सजीव का लक्षण है ग्रोथ कर सकता है, रिप्रोडक्शन कर सकता है, ठीक है ना, मेटाबॉलिक एक्टिविटी कर सकता है, अपने अंदर की एक्टिविटी को वो शो कर सकता है, ठीक है। सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन मतलब क्या होता है, ग्रोथ हो सकता है, एक सेल से दो सेल, दो से तीन सेल बनाया जा सकता है, ठीक है। तो ये इतना करेक्टर किसका है, लिविंग ऑर्गेनिज्म का। दूसरा point, the number of species that are known and described range between 1.7 to 1.8 million. अभी तक जियो में सबसे ज्यादा स्पीसीज जो होता है कितना माना गया है, 1.7 टू 1.8 मिलियन में, ठीक है ना, इतना भी डिस्कवर हुआ है अब तक, खोज किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, next point, the system of providing a name with two component system is called binomial nomenclature. देखिए सबसे पहले बाइनोमियल नोमेनक्लेचर, किसी भी नाम को दो टर्म में लिखा जा सकता है, उसे बोलते हैं बाइनोमियल नोमेनक्लेचर। अब बाइनोमियल नोमेनक्लेचर किसने दिया था, कैरोलस लीनियस ने। ये क्वेश्चन आता है, ठीक है ना, कि बाइनोमियल नोमेनक्लेचर कौन दिया, तो कैरोलस लीनियस ने दिए थे, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट, अब बायोलॉजिकल नोमेनक्लेचर में क्या होता है, कोई भी नाम को दो, किसी भी चीज का दो नाम से लिखा जा सकता है। बाइनोमियल या biological name has two component components, generic name and specific epithet, है ना, जेनरिक नेम और स्पेसिफिक एपिथेट। अगर किसी को इंग्लिश में प्रॉब्लम हो रहा है तो आराम से वो नीचे जाइए, यहां से देखिए लिखा गया है, जैविक नाम के दो घटक होते हैं, वंशनाम तथा जातिक संकेत पद, मतलब जेनरिक नेम और स्पेसिफिक एपिथेट। जैसे होता है ना, किसी को कोई नाम लिखता है, कोई भी नाम अगर लिख लिया तो उसके पीछे बगल में क्या, किसी का जाति है तो जाति लिखता है, यादव है तो कोई यादव को, राणा है तो राणा को, मेहता है तो मेहता को, ये नाम पर डिपेंड करता है, तो नाम को भी इंडिकेट किया जा सकता है, ठीक है ना। तो दो नामों से इसको लिख सकते हैं, जिसको बोलते हैं बाइनोमियल नोमेनक्लेचर, ठीक है ना। तो बायोलॉजी जैसे एक एग्जाम्पल में हम बता देते हैं, मैंने पिछले वीडियो बताया था मैंगो का नाम, है ना, मैंगो का नाम, तो मैंगो का नाम क्या था, मैंगीफेरा इंडिका। तो मैंगीफेरा इंडिका, जो मैंगीफेरा जो होता था वो क्या था, ये जेनरिक नेम है, इंडिका स्पेसिफिक एपिथेट है, ठीक है। तो ये बायोलॉजिकल नेम है इसका, मैंगो का, और दो टर्म में इसको लिखा जा सकता है, जिसको बोलते हैं बाइनोमियल नोमेनक्लेचर, ठीक है। देखो बायोलॉजिकल नेम जनरली है ना, बायोलॉजिकल नेम हमेशा या जनरली बोल सकते हैं कि इसको लैटिन में जाना जाता है, लेकिन लिखा जाता है किसमें, इटैलिक्स में। बायोलॉजिकल नेम किसमें होते हैं, लैटिन में होते हैं, लेकिन इसको लिखा जाता है इटैलिक्स मोड में, ठीक है। कभी जब आप लोग कंप्यूटर चलाते होंगे तो वहां पर फॉन्ट देता है इटैलिक्स, कैब्रियन, ये सब चीज देखा, देखा जा सकता है। और लिखने का अंदाज अलग होता है, पढ़ने का भी अंदाज अलग होता है, ठीक है ना। एक होता है क्लासिफिकेशन, किसको बोलते हैं, किसी भी चीज, जीव को उसके करेक्टर के हिसाब से, उसके सरलता के हिसाब से उसको वर्गीकृत किया जा सकता है, वर्गीकृत किया जाता है, उसको बोलते हैं क्या, क्लासिफिकेशन, है ना। तो classification is the process by which anything is grouped into convenient categories on some easily observable character, ठीक है ना। किसी के करेक्टर को ऑब्जर्वेशन करके उसके गुण को, उसके भाव को, को ध्यान में रखते हुए उसको वर्गीकृत किया जाता है, उसके किस वर्ग में रखना है इसको डिवाइड किया जाता है, उसको बोलते हैं क्लासिफिकेशन, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, in taxonomic hierarchy. Taxonomic hierarchy मतलब क्या होता है, taxon each categories represent a rank and is commonly known, commonly termed as taxon. जैसे क्या होता है ना, हो गया आपका स्पीसीज, जीनस, है ना, genus, species, genus, family, class, order, phylum, kingdom. तो ये एक हायरार्की हो गया, है ना, टैक्सोनॉमिक हायरार्की हो गया। हल्का सा देख लीजिए इसका मीन।
देखिए ये हायरार्की आप लोग याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना, ये इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये हायरार्की है, देखिए दिया हुआ है, हाँ, ये कहलाते हैं टैक्सोनॉमिक हायरार्की ऑफ मैन, है ना। जैसे हो गया species, genus, family, order, class, phylum और किंगडम। ये और एक जैसे ये ऑर्डर, तो ऑर्डर को टैक्सॉन बोला गया, किसी एक लेवल को बोलते हैं टैक्सॉन, है ना, इसको टैक्सॉन बोला गया, इसको टैक्सॉन बोला गया, एक इंडिविजुअल हायरार्की को टैक्सॉन बोला गया, ठीक है ना। अब पूरे को टैक्सोनॉमिक हायरार्की बोला गया, ठीक है। तो अगर हम टैक्सॉन की बात करते हैं यहाँ पर, तो किसी एक इंडिविजुअल स्पीसीज या फिर जीनस या कुछ भी ले लो, है ना, किसी एक पद को टैक्सॉन बोला गया। सिर्फ फाइलम बोलते हैं तो फाइलम एक टैक्सॉन हो गया, क्लास बोलते हैं क्लास एक टैक्सॉन हो गया, लेकिन पूरे को बोलते हैं क्या, टैक्सोनॉमिक हायरार्की, ठीक है ना। तो स्पीसीज में आ जाता है तुम्हारा क्या, सेपियन, जीनस में होमो, फैमिली में Hominidae, order Primata, class Mammalia, phylum Chordata और किंगडम एनिमेलिया। तो ये एक मैन का एक हायरार्की हो गया, टैक्सोनॉमिक हायरार्की हो गया। तो टैक्सॉन किसी एक इंडिविजुअल को टैक्सॉन बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये पॉइंट्स है। और सबसे बेसिक्स, सबसे बेसिक्स क्या है, सबसे बेसिक यूनिट टैक्सोनॉमिक हायरार्की का या क्लासिफिकेशन का, तो स्पीसीज को माना गया है। ये काफी इंपॉर्टेंट है, स्पीसीज, स्पीसीज को सबसे बेसिक यूनिट माना गया है क्लासिफिकेशन में, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट्स था जो याद करने लायक है, और भी इससे रिलेटेड बहुत सारे पॉइंट्स है जो याद रखना बहुत जरूरी है, जिससे क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं वेरी शॉर्ट टाइप आंसर, क्योंकि कल मैंने एमसीक्यू मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बता दिया था, आज हम उसका शॉर्ट नोट्स या वन लाइनर क्वेश्चन देखते हैं, है ना। जैसे वन लाइनर क्वेश्चन देखिए, है ना, क्वेश्चन नंबर वन, अति लघु उत्तरीय प्रश्न, है ना, very short type answer. Which are two components of binomial nomenclature. मैंने बताया था कि बाइनोमियल, बाइनोमियल नोमेनक्लेचर दो टर्म में लिखा जाता है, है ना। कौन कौन सा? एक जेनरिक नेम होता है, है ना, एक जेनरिक नेम होता है और दूसरा स्पेसिफिक एपिथेट होता है, है ना, एपिथेट होता है। तो बाइनोमियल नोमेनक्लेचर का दो नेम, जेनरिक नेम और specific epithet. Generic name first में लिखा जाता है, स्पेसिफिक एपिथेट सेकंड में लिखा जाता है, ठीक है। Question number two, question number two देखिए, हाँ ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन आया हुआ है नीट के, नीट का जब एग्जाम होता है, मेडिकल एंट्रेंस का एग्जाम होता है, वहां पर ये क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है ना। Right, what does I C Z N stands for? I C Z N का पूरा नाम क्या होता है? International code of zoological nomenclature, है ना, international code of zoological nomenclature. Define classification, है ना, क्लासिफिकेशन मैंने क्या बताया था, वर्गीकरण वह प्रक्रिया है। क्लासिफिकेशन का हिंदी क्या होता है? वर्गीकरण, है ना। वर्गीकरण वह प्रक्रिया है जिसमें सरलता से दृश्य गुणों के आधार पर चीजों को सुविधाजनक वर्ग में वर्गीकृत, वर्गीकृत किया जा सके, उसको वर्गीकरण कहते हैं। मतलब किसी भी जीव के उसके करैक्टर के हिसाब से उसको वर्गीकृत किया जाता है, किस वर्ग में रखना है उसको डिवाइड किया जाता है, उसको बोलते हैं क्लासिफिकेशन, ठीक है ना। अगर इंग्लिश में देखते हैं तो classification is the process by which anything is grouped into convenient categories based on some easily observable characters, है ना, उसको क्लासिफिकेशन बोलते हैं। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, what does I C B N stands for, है ना। एक आईसीबीएन है और एक आईसीजेडएन। देखिए ICBN international code of botanical nomenclature, है ना, यहाँ botanical nomenclature related to plant, है ना, और अगर हम जूलॉजिकल क्लासिफिकेशन कर दें तो, तो रिलेटेड टू एनिमल, ये याद रखने वाली चीज है, ठीक है। तो जूलॉजिकल नोमेनक्लेचर आईसीजेडएन का पूरा नाम होता है, बॉटनिकल नोमेनक्लेचर आईसीबीएन का पूरा नाम होता है। तो ये चीज ध्यान में रखने वाली चीज है, ज्यादा टफ भी नहीं है। अब देखिए Question number five, what are the process basics to taxonomy, है ना। बेसिक टू टैक्सोनॉमी, बेसिक क्या था? स्पीसीज था। स्पीसीज से टैक्सोनॉमी मतलब किंगडम तक जाने के लिए कितने प्रोसेस से गुजरना पड़ता है, ठीक है ना, कितने प्रोसेस से गुजरना पड़-, पड़ता है। तो इसके लिए चार प्रोसेस होता है। पहला कैरेक्टर या कैरेक्टराइजेशन, आइडेंटिफिकेशन, क्लासिफिकेशन और नोमेनक्लेचर, ठीक है ना। किसी भी चीज का या किसी भी जीव का या कोई भी चीज हो तो उसका सबसे पहले क्या तो उसका विशेष, उसका गुण देखा जाता है, इसका, इसके अंदर क्या गुण है, तो गुण के आधार पर उसको पहचान दिया जाता है, है ना। अब पहचान देने के बाद में इसको किस वर्ग में रखा जा सकता है, ठीक है ना। पहचान के बाद क्या होता है, वर्ग में रखा जा सकता है। अब वर्ग में रख दिया, उसके बाद उसका नाम दे दिया जाता है, उसका नाम नोमेनक्लेचर किया जा सकता है, ठीक है ना। तो ये चार स्टेप होते हैं जिसके कारण क्या होता है, ये टैक्सोनॉमी को डिफाइन करते हैं। जैसे विश क्या होता है, कैरेक्टराइजेशन, आइडेंटिफिकेशन, क्लासिफिकेशन, उसके बाद नोमेनक्लेचर, ठीक है ना। कोई भी चीज को अचानक नाम नहीं दिया जा सकता है, ठीक है ना। तो उसको पहले उस प्रक्रिया, इतने प्रक्रिया से उसको गुजरना पड़ता है, उसके बाद किसी का एक स्पेसिफिक नाम दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है ना, क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए तो, what is biological name of house fly, है ना। हाउस फ्लाई का बायोलॉजिकल नेम पूछा गया है, तो मस्का डोमेस्टिका। मस्का डोमेस्टिका क्या हो गया, हाउस फ्लाई का बायोलॉजिकल नेम है। अब देखिए इसे मस्का क्या है, जेनरिक नेम है, जेनरिक नेम है, और डोमेस्टिका स्पेसिफिक एपिथेट है, स्पेसिफिक एपिथेट है, है ना। तो ये यहाँ पर बायोलॉजिकल नेम है इसका, मस्का डोमेस्टिका। सिस्टमैटिक्स, है ना, सिस्टमैटिक्स में क्या है देखिए, व्हाट इज सिस्टमैटिक्स। सबसे पहले चीज देखिए, इसका वर्गीकरण पद्धति क्या है। विभिन्न प्रकार के जीवों के वैज्ञानिक अध्ययन, उनकी विविधता, डाइवर्सिटी तथा उनके संबंधों के बीच के अध्ययन को वर्गीकरण कहते हैं, ठीक है ना। कोई भी जीव है, है ना, कोई भी जीव है तो उसके क्या होता है, करेक्टर मतलब विशेष गुण, करेक्टर और उसके, उसके डाइवर्सिटी, किसी करेक्टर और उसके डाइवर्सिटी के बीच में जो संबंध होते हैं तो उस संबंध के अनु-, अनुसार से उसको कैटेगराइज किया जाता है, इसको बोलते हैं सिस्टमैटिक्स, है ना।
Question number 8, question number 8, taxon. What is taxon? अभी भी तुरंत मैंने बताया था टैक्सॉन क्या होता है। इन टैक्सोनॉमिक हायरार्की, जो पहले अभी बताया था, टैक्सोनॉमिक हायरार्की ईच कैटेगरी, प्रत्येक कैटेगरी है ना, refers to as a unit of classification, represents a rank and is commonly term as taxon. किसी एक हायरार्की को, एक क्लासिफिकेशन को बोल सकते हैं क्या, टैक्सॉन, ठीक है। वर्गीकरण या वर्गीकी, देखिए वर्गीकी पदानुक्रम में प्रत्येक संवर्ग वर्गीकरण का एक इकाई को प्रदर्शित करता है या एक पद को दिखाता है, इसे प्रायः वर्गिक या टैक्सॉन कहते हैं, ठीक है। देखिए अब मैंगो का पूछा है किस फैमिली से बिलोंग करते हैं, है ना, mango belongs to which family, है ना, कौन से फैमिली से ये बिलोंग्स करते हैं। तो ये कौन सा फैमिली है, एनाकार्डिएसी। एनाकार्डिएसी एक फैमिली का नाम है जिस फैमिली से क्या होता है, मैंगो, मैंगो बिलोंग्स करते हैं, ठीक है ना। तो आम, मैंगो मतलब आम, ठीक है ना। अब मैंगो का बायोलॉजिकल नेम पूछेगा तो बायोलॉजिकल नेम क्या हो गया, मैंगीफेरा इंडिका, मैंगीफेरा इंडिका, है ना। ये क्या होता है, ये एक बाइनोमियल नोमेनक्लेचर के अंतर्गत आते हैं, बाइनोमियल इसका नोमेनक्लेचर हो गया। तो क्या होता है, ये मैंगीफेरा क्या है, ये जेनरिक नेम है, जेनरिक नेम है और इंडिका स्पेसिफिक एपिथेट है, ठीक है। तो यहां से ये ध्यान में रखना। क्वेश्चन नंबर 10, सॉरी हेलो, देखिए क्वेश्चन नंबर 10 क्या है, in Homo sapiens what does homo, homo represents, है ना, होमो रिप्रेजेंट्स क्या चीज का रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है ना। देखिए अभी हम बताए थे बाइनोमियल नोमेनक्लेचर में, बाइनोमियल नोमेनक्लेचर में दो नेम लिखा जाता है, एक होता है क्या, जेनरिक नेम, जेनरिक नेम जिसको बोल सकते हैं क्या, इसी को बोल सकते हैं जीनस, इसी को जीनस बोला जाता है, ठीक है ना। तो और इसका जेनरिक नेम होता है, एक होता है स्पेसिफिक एपिथेट, स्पेसिफिक एपिथेट। तो होमो, होमो क्या है, होमो क्या हो गया यहाँ पर, जेनरिक नेम या जीनस हो गया। सेपियन क्या हो गया, स्पेसिफिक एपिथेट। तो इसमें होमो पूछा है तो जीनस हो जाएगा आंसर इसका, ठीक है। वंश, जीनस का हिंदी क्या होता है, वंश होता है। तो ये 10 क्वेश्चन जो था वन लाइनर क्वेश्चन था, ठीक है ना। ये one liner question very short type answer था, जिसको देखते ही इसको नाम लिखना है, ठीक है ना। तो ये चैप्टर नंबर 1 class 11th, class 11th का चैप्टर नंबर, चैप्टर नंबर 1 था, जिसमें से हमने एमसीक्यू सॉल्व करवाया था पिछले लेक्चर में। जो नहीं देखा वो जाके वीडियो ले-, पिछले वीडियो देख सकते हैं। और आज मैंने करवाया था, इस लेक्चर में करवाया क्या, कुछ सम पॉइंट्स थे, सम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, और इससे very short type answer, very short type answer, ठीक है ना। आप लोग इस तरह का वीडियो चाहते हैं, इस तरह का वीडियो आपको मिले घर बैठे, तो आप लोग क्या कीजिए, प्ले स्टोर में जाकर के, प्ले स्टोर में जाकर के कॉमर्स वर्ल्ड हजारीबाग, ठीक है ना, कॉमर्स वर्ल्ड हजारीबाग से एप्लीकेशन डाउनलोड करें और वहां से क्या होता है, वहां से लॉग इन कर लें, वहां से आपको सब चीज इंफॉर्मेशन मिल जाया कर जाएगा। और किसी को दिक्कत हो तो नंबर पर कांटेक्ट कर लें, ठीक है। Thank you.